हाय, आज के सेशन में हम सीखेंगे कि हम बहुत ही एक क्लास और अव्वल दर्जे का ड्यूपॉन्ट एनालिसिस का मॉडल कैसे बना सकते हैं। आप देख रहे होंगे आपकी स्क्रीन के ऊपर अभी एक मॉडल आपको दिख रहा है। हम by the end of this session आप लोग इस काबिल होंगे कि आप लोग ये पूरा मॉडल एक स्क्रैच ब्लैंक पीपीटी स्प्रेडशीट से स्टार्ट करके पूरा मॉडल बना सको। एंड बिना किसी देरी के फटाफट शुरू करते हैं। Hi, this is Parth Verma and welcome to the valuation school channel. फटाफट स्टार्ट करते हैं।
तो मैंने क्या करा है, <clears throat> ये हमारी नॉर्मल शीट है जिसमें हमने अभी तक काम किया है, मतलब यहाँ फुटबॉल फील्ड एनालिसिस वगैरह सब कुछ हमने इसी में बनाया है। इसी को कंटिन्यू करेंगे आगे ताकि आपका पूरा का पूरा टेम्पलेट किसी भी कंपनी का पूरा मॉडल एक साथ ही बन के आ जाए। ठीक है, मैंने क्या करा है ना, इस वाली शीट में जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसमें मैंने एक नई शीट ऐड करी है which is list of stocks. इसमें क्या है, कंपनी का नाम है, उसका बीएसई कोड है, एनएसई कोड है और इंडस्ट्री है। ठीक है, चलो एक ब्लैंक शीट इंसर्ट करते हैं। सबसे पहले we'll just go over here and we'll insert a new sheet. ठक, एंड इसको मैं नाम देता हूँ ड्यूपॉन्ट एनालिसिस। ठीक है, जो हमारा यूजुअल हम लोग करते हैं, alt WVG alt HOW 1.15 B2 से स्टार्ट करेंगे, हमेशा ध्यान रखिएगा, पता ही है आप लोगों को, will always start with B2। मैं क्या करूंगा, इसको थोड़ा सा बड़ा करूंगा, मतलब इसको मैं कितना बड़ा करूंगा, सेकंड वाली रो को मैं 35 पिक्सल तक लेके जाऊंगा, ये वाला। जरूरत पड़ेगी तो मैं और बड़ा भी करूंगा। मैं यहां पर इक्वल टू दबाऊंगा और मैं सीधे, जस्ट अ मिनट, छोटा करता हूं मैं, हाँ जी, मैं यहां पर इक्वल टू दबाऊंगा, इक्वल टू प्रेस करूंगा और मैं डेटा शीट में आऊंगा और ऊपर टॉप पे आके ये सिलेक्ट कर लूंगा, एवेन्यू सुपरमार्ट। ठीक है, अब एवेन्यू सुपरमार्ट सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद हम क्या करते हैं, इसके जो फॉन्ट साइज है इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। से फॉर एग्जांपल इसका फॉन्ट साइज मैंने अभी के लिए 22 कर दिया और इसको मैं बोल्ड कर देता हूँ। ठीक है, इसको मैं बोल्ड कर देता हूँ। Now please understand this. और ये वाला जो बी कॉलम है इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करता हूँ, से फॉर एग्जांपल कहाँ तक करता हूँ इसको, मैं 35 ही करता हूँ, इसको 35 का विड्थ करता हूँ। ठीक है, नाउ समझिए भाई, अब मैं क्या करूंगा, I want the logo of Avenue Supermart here. मैं पूरी रिपोर्ट बनवा रहा हूं आपको, ठीक है, तो मैं करूंगा यहां पर डीमार्ट लोगो, आप जिसकी कंपनी चाहो उस कंपनी की बनाना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम ये करेंगे, इसको यहाँ से कॉपी करते हैं सीधे, इसको यहाँ से कॉपी इमेज करते हैं, इधर जाते हैं, यहाँ पेस्ट कर देते हैं, कंट्रोल भी प्रेस करना है नॉर्मल, कोई बहुत उसमें रॉकेट साइंस नहीं है। ठीक है, देखिए ध्यान से दीजिए, पिक्चर फॉर्मेट में जाऊंगा, इसको क्रॉप कर देंगे, Don't worry, बहुत ही ब्यूटीफुल बन के निकलेगा, बहुत ही ब्यूटीफुल बन के निकलेगा, ठीक है। अच्छा, एक चीज और ध्यान रखिएगा, एक वेबसाइट है fax code from image, colour picker online, ये वाला है, ठीक है। आप क्या करेंगे इसमें, यूज your image, ठीक है। एंड मैं, अरे भाई क्या कर रहा है, कितना ऐड चलाएगा दोस्त, ठीक है। इमेज URL पे जाओगे और यहाँ पर आप अपनी जो इमेज है, ये जो अपनी इमेज खुली कॉपी वाला, इसको आप यहाँ URL देख के ओके कर दोगे और ये वाला जो कलर है वो आप पिक कर लोगे। ये जो हेक्स लिखा है ना, हेक्स 28655, 28655, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये मैं पिक करूँगा, मैं इधर जाऊँगा एंड मैं फॉन्ट में जाऊँगा, मोर कलर्स में जाऊँगा, कस्टम में जाऊँगा और यहाँ पर मैं लिखूँगा 28655, आगे मैं हैश लगाऊंगा। यस, now कोशिश ये करिए कि ये एक ही कॉलम में आ जाए दोनों, तो बेटर है। इसका प्लेसमेंट अभी देखते हैं, भी फॉर्मेटिंग पे मत जाओ, फॉर्मेटिंग में साथ साथ करा रहा हूँ, बट लास्ट में बहुत सेक्सी रिपोर्ट बन के निकलेगी, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। Now third number में क्या करना है वो समझना। इक्वल टू कॉन्केटनेट, कॉन्केटनेट का फॉर्मूला लगाना है, double quote bracket open double quote close, कि सबसे पहले ब्रैकेट आए, डबल कोट क्लोज, फिर कॉमा, कॉमा के बाद क्या है, वी लुकअप। तू लुकअप देख, क्या लुकअप कर, एवेन्यू सुपरमार्ट लिमिटेड को लुकअप कर। कहां लुकअप कर, लिस्ट ऑफ स्टॉक्स में लुकअप कर। अच्छा, अगर लिस्ट ऑफ स्टॉक्स के अंदर लुकअप हो जाए तो मैं क्या करूं, लिस्ट ऑफ स्टॉक्स के अंदर लुकअप हो जाए तो ये जो IT NSE वाला कोड है ना, ये वाला कोड थर्ड वाला, तो थर्ड कॉलम मुझे बता दे और मेरे को चाहिए एग्जैक्ट मैच, ठीक है। तो मैं 1 करूंगा, 2 करूंगा, सॉरी 0 करूं, चलो फॉल्स लिख दो यार, ठीक है। Now please understand, ये मेरा वी लुकअप पूरा हो गया। कॉन्केटनेट में मैंने ये करा है, इसके बाद एक गैप दे देंगे, ठीक है, फिर कॉमा, This one again a double quote space, shift दबा के इंटर के ऊपर वाला separator, space double quote comma, फिर से वी लुकअप, अच्छा डबल कोट, फिर से उसके बाद फिर double quote BSE code colon space double quote comma V lookup. देखिए आप क्या कर रहे हैं, हम लोग आपको समझ में आएगा क्या वी लुकअप करना है भाई। सर फिर से वी लुकअप कर, इसको कहाँ वी लुकअप कर, लिस्ट ऑफ स्टॉक वाली शीट में वी लुकअप कर, और बीएसई का जो कोड है सेकेंड रो में वो मेरे को लाके दे दे। ठीक है, नाउ समझिए मैं क्या करता हूँ, इसको इसकी जगह 1 कर देता हूँ एंड इधर भी 1 कर देता हूँ। अवंती फीड क्यों आ रहा है चेक कर लेते हैं एक बार। ये थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है भाई, इसको मैं और अपडेट कर दूंगा, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप चाहो तो इसको मैनुअली भी कर लेना, लेकिन मोस्ट ऑफ the stocks के ऊपर ये काम कर जाएगा। ठीक है, मैं इसको अभी यहाँ ऐसे ही छोड़ रहा हूँ। 1 है 1 है, ठीक है। नाउ आप देख रहे हो ये थोड़ा सा राइट हैंड साइड में शिफ्ट हो रहा है एवेन्यू सुपरमार्ट के, तो मैं क्या करूंगा ना, मैं इधर जाऊंगा, ब्रैकेट ओपन करने के पहले equal to space equal to comma, तो अब ये बिल्कुल उसके नीचे आ गया। अगर उसके नीचे फिर भी नहीं आया तो यहाँ डबल स्पेस दे देंगे। ठीक है, इसको रटो मत भाई, सीखो, ये चीज़ सीखने से आएगी। ठीक है, और यहाँ पर अपने को ब्रैकेट क्लोज करना है, तो ये ब्रैकेट क्लोज हो गया। अब क्या होगा ना, जैसे आप यहाँ पर अगर आईटीसी लिख देते हो, आईटीसी लिमिटेड लिख देते हो, या आप शीट में से कुछ भी आपकी डेटा शीट मान लो ओरो लैब का बना रहे हो, ठीक है, तो डेटा शीट से तो ऑटोमेटिकली लिंक हो जाएगा। यहाँ पर अगर आप ओरो लैब डालते हो तो not listed क्यों बता रहा है, अच्छा ओरो लैब, ये औरबिंदो फार्मा, सॉरी, आप यहाँ अरबिंदो फार्मा का अगर आप बना रहे हो तो ये वाला इधर आप लिख दो डायरेक्टली अरबिंदो फार्मा, एंड वो ऑटोमेटिकली लिस्ट हो जाएगा, उधर आ जाएगा।
ये आ गया, ठीक है। Now please understand, इसके बाद आप क्या करोगे, एक चीज है, ठीक है, एक चीज है जो आप यहां पर इसको थोड़ा सा बड़ा करेंगे, इक्वल टू कॉन्केटनेट फिर से दबाएंगे एंड डबल स्पेस देंगे, फिर से कॉमा दबा के फिर एक बार ओपन करेंगे, आप इसमें लिखेंगे INR bracket, sorry INR के बाद स्पेस एंड डेटा शीट में चले जाओ, करंट प्राइस वाला जो कॉलम है ना उसको पिक कर लो, ठीक है। ये जो हमारा आ रहा है इसको हम थोड़ा बड़ा करेंगे और इसको 14 करेंगे और इसको भी बोल्ड करेंगे, ठीक है। Now please understand, अब इसके बाद मैं क्या करना है वो समझना। अब ये जो है आपका ये वाला कॉलम जो है ये आपका मैनुअली जाएगा, ये देखना। अब इसके लिए कोई भी ऑटोमेशन नहीं है, आपको करना है 52 वीक हाई INR जो भी है एंड लो जो भी है। ये प्रॉब्लम दे रहा है अगर यहाँ पर, तो आप इसको इन सबको अपन ऐसा कर सकते हैं तो प्रॉब्लम बंद हो जाएगी। नहीं हो रहा है वैसे वो ना, ये प्रॉब्लम देगा तो इसको स्पेस देके आप इधर नीचे ले आओ, ठीक है। एक लाइन में आ गए ऑलमोस्ट, एंड ये वाला अब एक लाइन में आ गया, ठीक है। यहाँ तक मेरा बिल्कुल क्लियर है। सर 52 वीक हाई लो कहाँ मिलेगा, कैसी बात कर रहे हो यार? डीमार्ट शेयर प्राइस सर्च करो, यहीं मिल जाएगा। नीचे डाली दूँ क्या, 32924609। Now please understand, आगे देखिए, आगे समझिए क्या करना है। छठा रो छोड़ना है, सेवेंथ पे काम करेंगे, ठीक है। सिक्स्थ वाले को इसको थोड़ा सा छोटा कर दो, इधर चले जाओ ऊपर, और मैं अभी के लिए फिलहाल मैं यहां तक जा रहा हूं, आई तक, ठीक है। और मैं कंट्रोल 1 प्रेस करूंगा। कंट्रोल 1 प्रेस करने के बाद मैं क्या करूंगा, बॉर्डर्स पे जाऊंगा। बॉर्डर्स पे जाने के बाद what I will do is I will pick a colour. The colour is यहाँ पर या तो रिसेंट कलर मिल जाएगा या फिर वही हेक्स कोड में जाके करना है। ये वाला कलर नहीं लेना है, कलर लोगों का लेना है, ठीक है।
एंड ये बॉर्डर सिलेक्ट करके इसको मैं टॉप पे बॉर्डर मार दूंगा और ओके कर दूंगा, ठीक है। अब क्या हो गया ये, इससे क्या क्या मेरे को एडवांटेज मिल रहा है, ठीक है। इसको बॉटम पे करो एक्चुअली, टॉप पे मत करो, नहीं तो वो एडवांटेज लूज हो जाएगा अपना। कंट्रोल 1, यहाँ से डीसिलेक्ट करके बॉटम कर दो उसको। अब क्या एडवांटेज मिल रहा है मेरे को, अगर ये बॉर्डर को ऊपर नीचे करना है तो बिना कोई दूसरा टेक्स्ट हुए मेरी बॉर्डर आराम से ऊपर नीचे हो पा रही है। इसको 6 पिक्सल तक लाके छोड़ देंगे, ठीक है। Now please understand, इसके बाद मैं यहाँ लिखूंगा अबाउट the company और यहां पर भी मैं 2 स्पेस दे दूंगा। अबाउट the company bold करेंगे और थोड़ा सा बड़ा करेंगे, ठीक है। अबाउट the company bold करेंगे, थोड़ा सा बड़ा करेंगे और 9th number में जो 9th column है यहाँ पर अपने को अबाउट the company लिखना है। अब अबाउट the company के दो ऑप्शन है आपके पास, यहाँ तो आप स्क्रीनर पे जाओ, जैसे ये स्क्रीनर है, ये वाला स्क्रीनर है, और यहाँ से अबाउट उठा लो, बट ये बहुत छोटा अबाउट है तो मैं विकी डी मार्ट ओपन करता हूँ, इधर जाता हूँ और यहाँ से उठा लूँगा अबाउट the company अगर उठाना है तो, कॉपी, एंड मैं फिर से मेरे इधर आता हूँ, यहाँ पर जाके कॉपी करता हूँ, इसको यहाँ तक लेके जाते हैं, ऑल्ट HW करते हैं, ठीक है, ऑल्ट HW करते हैं। Now please understand, यहाँ से 4 column, alt H MC, alt H W फिर से, ठीक है, एंड लेफ्ट अलाइन, ठीक है, लेफ्ट अलाइन करना है। Now please understand this, जब आप एक बार लेफ्ट अलाइन करोगे और इसको आप डबल क्लिक करोगे तो ये सारे जो भी टेक्स्ट है ना ये सब आपको हटाने, बहुत आराम से शांति से समझना। ये जो भी इसने नंबर्स दे रखे हैं, जो भी सोर्सेज दे रखे हैं, उनको हटा देंगे और ये मेरा अबाउट the company आ चुका है। Now please understand, अब मेरे को क्या करना है इसके बाद, ये मेरा कंप्लीट हो गया। इसके बाद मैं एक फिर से 6 छोड़ूंगा, 6 का, इसी को कॉपी करूंगा नीचे यहाँ पर 13th में और यहाँ लिखूंगा समरी। ठीक है, अभी समझना, अब समझना क्या करना है। ठीक है, यहाँ अपन थोड़ी जगह फिलहाल के लिए छोड़ते हैं और यहाँ पर सीधे नीचे उतरते हैं अपन, इधर नीचे उतरते हैं, बाद में अपन और सेट कर ही लेंगे। और यहाँ से यहाँ तक का कॉलम सिलेक्ट करते हैं। ठीक है, अभी कितने कॉलम मेरे को चाहिए यहाँ पर, 1 2 3 4 5 6 7, 7 कॉलम हो रहे हैं 7 साल के। ठीक है, मैं इधर से इधर तक पूरा सिलेक्ट करता हूँ, इधर जाता हूँ एंड इस पर क्लिक करता हूँ एंड मैं यहाँ लिखता हूँ return on equity ROE। इसको मैं पूरा इधर तक लाता हूँ, ऑल्ट HMC करता हूँ, कंट्रोल B करता हूँ और इसका टेक्स्ट मैं वाइट कर देता हूँ, टेक्स्ट का कलर वाइट कर देता हूँ। इसको थोड़ा सा बड़ा करते हैं, 12 तक लेके जाते हैं। ठीक है, इतना समझ में आया आपको? अब देखना आप यहाँ से क्या करना है। अपने को आई कॉलम पे जाना है, इक्वल टू प्रेस करना है, आई कॉलम पे जाना है, आई कॉलम पे जाके इक्वल टू प्रेस करना है, यहाँ पर इक्वल टू प्रेस करेंगे। आप कहीं भी आ जाओ डेटा शीट में, चाहे डेटा शीट में आ जाओ, इधर आ जाओ हिस्टोरिकल में, और ये जो मार्च 23 है ना, यहाँ से ये इनपुट कर देंगे। ठीक है, और ये कहाँ तक करेंगे, सी कॉलम तक कर देंगे। तो मेरा मार्च 17 से मार्च 23 तक का डेटा इधर आ गया है। ठीक है, इसको मैं छोड़ दूंगा यहाँ पर अभी, और चाहो तो इसको बोल्ड कर दो कंट्रोल बी से। Now please down over here, यहाँ पर अपन लिखेंगे नेट प्रॉफिट और यहाँ पर लिखेंगे average share holder equity. Net profit में इधर आएंगे आप, इक्वल टू करेंगे मार्च 23 से, जितना हो सके डेटा शीट से कनेक्ट कीजिए। ये नेट प्रॉफिट दिया हुआ है डेटा शीट में, यहां से पकड़ लो, फॉर्मेटिंग संभाल देंगे बाद में। एवरेज शेयर होल्डर इक्विटी क्या थोड़ा सा ध्यान देना, इक्वल टू के बाद double bracket. Average share holder equity के लिए आप बैलेंस शीट में जाओगे, बैलेंस शीट में जाओगे, बैलेंस शीट में जाके आप ये जो है ना, this plus this, मतलब इक्विटी शेयर होल्डर और reserves of 23 bracket close plus bracket open last year this plus this bracket close, ठीक है, एक और ब्रैकेट क्लोज डिवाइडेड बाय 2। समझ रहे हो, अपन ने लास्ट ईयर का equity reserves, equity capital reserve और इस साल का इक्विटी कैपिटल रिजर्व का एवरेज ले लिया।
इसको मैंने मार दिया, इंटर कर दिया। जब मैंने ये इंटर किया तो मेरा return on equity नीचे आ गया। इसको मैं करूंगा मेरा return on equity, ठीक है। इसको मैं बोल्ड करूंगा मेरे return on equity को। अब return on equity कैसे कैलकुलेट होगा, equals to this divided by, मतलब net profit divided by average share holder equity. इसको ऑल्ट HP कर देंगे और पूरा का पूरा कॉपी करेंगे, ऑल्ट H0 alt H0, ठीक है। एंड इसको मैं बोल्ड कर दूंगा। इसको बोल्ड करने के बाद अपने क्या करना है, इसको पूरा सिलेक्ट करना है, ये टब में जाना है और टब में जाके अपन ये वाला जो हेक्स कोड है इस पे मोर कलर पे जाएंगे, कस्टम पे जाएंगे। क्या था हमारा हेक्स कोड, उसको हमेशा रेडीली अवेलेबल रखो अपने पास। आर हेक्स कोड, इसका क्या हेक्स कोड होगा, ये वाला अगर कलर लेते हैं तो मतलब this particular colour which is very similar, hex code is 7, ये वाला जो भी इसको कॉपी कर लो एज it is, एक ही हैश लगाना भाई। हाँ अच्छा, ज़्यादा हो गया क्या, ये बहुत ज़्यादा डल दिख रहा है मेरे को, तो इसको और लाइट करो एंड इसको और लाइट करो, तो या तो ये ले लो या फिर ये ले लो। चलो देखते हैं इसको, समझते हैं। इसको आप फिर से मोर कलर में जाएंगे एंड ये जो आ रहा है ना इसको लाइट करो शेड को, और नहीं तो एक काम करो यार, सिंपल सा ये ले लो, ठीक है, बढ़िया बेस्ट है ना। मेरा return on equity का कैलकुलेशन पूरा हो गया है। फॉर्मेटिंग हाथों हाथ संभाल लूंगा मैं। Control 1, numbers, custom, this one, single dot, enter, ठीक है। मेरा ये वाला पूरा का पूरा कंप्लीट हो गया है। अब आप क्या करोगे, इसको कॉपी करोगे और एक लाइन छोड़ के आप इधर कॉपी करोगे, ठीक है। और यहां पर आप लिखोगे ROE dupont equation, ROE dupont equation equal to, सब कुछ लिंक होना चाहिए मॉडल के साथ, कंट्रोल बी, ठीक है, मैंने पहले ही बताया आपको। अभी ये वाला जो है इसको ऊपर से लेकर के इसको सिलेक्ट करो, एंड इसको कॉपी कर दो नीचे, ठीक है, इसको नीचे कॉपी कर दो, यहाँ तक अभी कॉपी करना है, ठीक है। और मैं क्या करूँगा, यहाँ से इसको कॉपी करूँगा, फिर से एक बार कॉपी करूँगा, इधर आऊँगा नीचे, कंट्रोल ऑल्ट we और टी से फॉर्मेटिंग इसकी पेस्ट कर दूंगा। अब मेरा यहाँ पर क्या करना है मेरे को वो समझना, ठीक है। Now what I need to do, अब मुझे है ना यहाँ पर रेवेन्यूज चाहिए, या रेवेन्यू, ठीक है। मैं इक्वल टू करता हूँ, डेटा शीट में जाता हूँ, ऊपर जाता हूँ और सेल्स जो है ना, सेल्स को यहाँ पिक कर लेता हूँ, ठीक है। ये फॉर्मूला चेक करो, इसको फॉर्मूले को फिर से लगाना है अपने को, और ये नेट return on equity जो लिखा है इसको लिखेंगे नेट प्रॉफिट मार्जिन, इसको कर दो ए। समझ में आ गया क्या करना है अभी तक, सबको क्लियर है? चलो अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब मैं इसको फिर से यहाँ से कॉपी कर रहा हूँ, इतना ही कॉपी करूंगा बस, एक लाइन छोड़ के नीचे उतार दूंगा, ठीक है। फॉर्मेटिंग चाहिए मेरे को और कुछ भी नहीं है। अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पर रेवेन्यू और यहाँ पर लिखूंगा एवरेज टोटल असेट, रेवेन्यू और एवरेज टोटल असेट दोनों का कॉम्बिनेशन। क्यों? अपन ने सीखा था ना अपने को सेल्स टर्नओवर रेशियो निकालना है, असेट टर्नओवर रेशियो निकालना है। Now please understand, अब जब मेरे को असेट टर्नओवर रेशियो निकालना है तो मेरे को सिंपल सा लॉजिक है, तो टोटल सेल्स तो मिल ही जाएगी। रेवेन्यू कहाँ से उठाएंगे अपन? रेवेन्यू इक्वल टू करो, ये पिक कर लो ऐसे, रेवेन्यू तो पिक कर लो यहीं से, रेवेन्यू रेडिली अवेलेबल है मॉडल में। अब देखना, इधर आए अपन लेफ्ट हैंड कॉलम में, राइट हैंड साइड वाले कॉलम में, लेटेस्ट वाले में, एवरेज टोटल असेट में इक्वल टू बैलेंस शीट में गया मैं, डेटा शीट में जाके बैलेंस शीट में गया, और टोटल का जो कॉलम है ना, टोटल का ये वाला टोटल कॉलम, इसको मैंने यहाँ से पिक किया क्योंकि टोटल असेट टोटल लाइबिलिटी तो इक्वल ही है, फर्क ही नहीं पड़ता। और लास्ट ईयर का पिक किया, ब्रैकेट क्लोज करा, डिवाइडेड बाय 2 करा, ठीक है, और मैंने इसको यहाँ से कॉपी किया। देखना कुछ गड़बड़ हो रही है, K65 और J65 check कर लेते हैं। 65 नंबर अदर असेट है, 66 होना चाहिए। चलो तो मैं क्या करूंगा, इसको 66 कर दूंगा यहाँ पर। एक सेकेंड गाइस, Avenue super mart का सेल्स कितना हो रहा है, 42,000 का सेल्स है एंड आपका ये कितना आ रहा है, 18,000 का टोटल एसेट है। परफेक्ट, ठीक है। इसको कॉपी करेंगे यहाँ से और ये पूरा का पूरा एक बार कंट्रोल भी करेंगे। इसको भी कॉपी करो, पहले कंट्रोल भी कर दो, नीचे पूरा सेट है। अब देखना ये जो परसेंटेज है ना, जो परसेंटेज इसको कंट्रोल 1 करेंगे। सबसे पहले इसको HNN करके नंबर में कन्वर्ट करो, ठीक है। अब कंट्रोल 1 करो, ठीक है, कस्टम में जाओ, इसके बाद जाके सिर्फ X दबाना है, ओके, एंड आपको इंटर कर देना है, that's it. Control 1 करो फिर से और सिंगल डिजिट कर दो इसको डेसिमल के बाद एक प्लेस, ठीक है। Now please understand, यहां पर मैं क्या करूंगा, इसको asset turnover ratio, asset turnover ratio ये मेरा। अब देखना, और इसको मैं बी दे दूंगा। हाँ जी समझिए, कॉपी करेंगे, नीचे उतर जाएंगे, नॉर्मल, अभी सिर्फ मेरे को नॉर्मल कॉपी करना है। अब यहां पर क्या करना है, average total asset divided by average share holder, ये तो लिखा ही हुआ है ना मेरे पास, equal to average total asset, और नीचे ऊपर ऊपर चले जाएंगे average share holder equity, total asset ठक, शेयर होल्डर इक्विटी ऊपर गए ठक, कॉपी किया। ये जो मेरा आया है ना, this is my financial leverage, yes और नो? अरे मेरा इक्विटी मल्टीप्लायर है, इसको अपन इक्विटी मल्टीप्लायर बोलते हैं, इक्विटी मल्टीप्लायर को सी कर देंगे। अरे भैया सी कॉपीराइट वाला सी नहीं चाहिए मेरे को, ठीक है, इसको सी कर देंगे। यहां तक समझ में आ रहा है सबको? अब देखिए, एक कॉलम छोड़ूंगा, इसको यहां से कॉपी करूंगा, एक कॉलम छोड़ूंगा, नीचे उतर जाऊंगा। यहां पर अपन करेंगे return on equity, A into B और A into B into C। ऐसा मत करो, अब स्टार ही लगाओ, वो ज़्यादा सुंदर लग रहा है। चलो फटाफट, this multiply by this multiply by this, Alt HP, Alt H0, Alt H0, ठीक है। ये आप देख रहे हो, ये और ये टेली होना चाहिए, ऊपर वाला return on equity. तो हमने क्या करा है, return on equity को अब स्प्लिट करा है हमने तीन पोर्शंस में कि भाई हमको रीजन तो पता चले कि हमारे return on equity बढ़ने या कम होने का क्या रीजन है, ठीक है। तो आप देख पा रहे हो कि return on equity जो कम हो रही है कंपनी की, वो किस कारण से कम हो रही है, समझना आप, लॉजिकली समझना। क्या कंपनी के मार्जिन इंक्रीज हुए हैं over a period of time? अरे 17 पे 2017 में return on equity 17.8, अभी कितनी है, 16% है। तो ये जो 1.8% का फॉल आया return on equity में, इसके पीछे का रीजन क्या है, ये कैसे पता चलेगा? क्या मार्जिन रीजन है? नहीं, मार्जिन तो बढ़ रहा है। अगर मार्जिन बढ़ेगा कंपनी का, हालांकि मिनिस्क्यूल बढ़ रहा है, 1.5% बढ़ रहा है, बट समझो इसके धंधे के लिए 42,000 करोड़ का बिजनेस है, 1.5% बढ़ना मतलब 420 और 650 करोड़ रुपए का बिजनेस हो रहा है, ज्यादा मार्जिन मिल रहा है, बहुत बड़ी बात है इतने बड़े टर्नओवर के लिए। तो ये मार्जिन तो बढ़ रहा है, ROE बढ़ना चाहिए। मेरा असेट टर्नओवर रेशियो भी टना हुआ है, 2.7 से 2.6 हुआ है, कोई बहुत ज्यादा कम नहीं हुआ है, over a period of time कम ज्यादा चलेगा, ठीक है, बट एंड में बिल्कुल बराबर है। मेरा जो फाइनेंशियल लिवरेज है ना वो कम हुआ है, कंपनी अपने डेट कंटिन्यूअसली कम करती जा रही है, कंपनी अपने डेट कंटिन्यूअसली कम करती जा रही है। आप देख रहे हो कंपनी ने जिस स्पीड में कंपनी की शेयर होल्डर इक्विटी बढ़ रही है उस स्पीड में डेट नहीं बढ़ रहे हैं, which is a good thing. उस स्पीड में टोटल असेट नहीं बढ़ रहे हैं, which is a good thing, ठीक है। तो इक्विटी मल्टीप्लायर रिड्यूस हो रहा है आपका, फाइनेंशियल लिवरेज कम होता जा रहा है कंपनी के अंदर। तो ये मेरा यहां पर ये निकल गया, ठीक है। Now please understand, मैं थोड़ा सा छोटा करता हूं आपके लिए। अब देखना सर, अब मेरे को यहां पर है ना तीन चार्ट्स लगाने, ठीक है, मेरे को यहां पर तीन चार्ट्स लगाने। वो तीन चार्ट्स क्या है वो समझ लेना एक बार, आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। कोई बहुत, it is not something which is a rocket science और समथिंग लाइक that, right. ज़्यादा भी लगा दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं मेरे को, अपन एक मिनट समझ लेते हैं ना। उसके बाद मैं क्या करूंगा, अभी अब मैं है ना ऐसा कैसा कॉपी करूंगा इसको यहां से। अभी तो return on equity असेट बाकी है ना मेरा, ठीक है, मैं इधर कॉपी कर दूंगा इसको, यहां पर लिखूंगा मैं रिटर्न ऑन असेट, इसको यहां से इक्वल टू करके ऊपर टान दो। समझिए, बस साथ साथ करते जाइए और कुछ भी नहीं करना है आपको, आप सिर्फ साथ साथ करते जाइए। मैं रिकॉर्डिंग चेक कर लूँ बराबर हो रही है कि नहीं हो रही है, परफेक्ट, ठीक है। Return on asset, net profit divided by average total asset, दोनों चीजें मेरे पास दी हुई हैं। नेट प्रॉफिट उठाओ जल्दी से ऊपर से, एवरेज टोटल असेट उठाओ जल्दी से ऊपर से, कॉपी मारो, रेडी, बिना किसी देरी के तुरंत रेडी, ठीक है, बिना किसी देरी के तुरंत मेरा काम रेडी हो गया। अब समझिए अब क्या करना है। Copy dupont equation ROA check कर लेना, ऊपर सेम ही लिखा था ना, ROA लिखा था, ROA dupont equation लिखा था, इसको चेंज कर दो फिर से, होम पे गए, ROA dupont equation. अब इसके पीछे का रीजन क्या है, तो ये किन चीजों से मिलेगा मेरा, ये मुझे मिलेगा यहां से, मैं एज it is copy करूंगा इसको, कॉपी पेस्ट, ठीक है। मैंने क्या करा है, अब यहां से नेट प्रॉफिट उठाओ, बिल्कुल ऊपर से कॉपी पेस्ट किया, कुछ भी नहीं है। अरे यार ये वाला जो था ना, ये दोनों इक्वेशन के ये दोनों पार्टी तो ROA बनाते हैं, फाइनेंशियल लिवरेज के इंट्रोडक्शन के बाद ही ROE आता है, ठीक है। Now please understand, मैं इसका प्रैक्टिकल मीनिंग भी समझाऊंगा क्या मतलब है। नेट प्रॉफिट उठाओ जल्दी से ऊपर से, कर लो एक बार और, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एवरेज यहां पर रेवेन्यू उठाओ, लिंक होना चाहिए सब कुछ। ये मेरा नेट प्रॉफिट मार्जिन हो गया कंपनी का। रेवेन्यू उठाओ फिर से, और एवरेज टोटल असेट उठा लेंगे, ऊपर दिया हुआ होगा कहीं ना कहीं, ये रहा, ठीक है। Now please understand, ये मैं कॉपी करूंगा, एक स्पेस छोड़ के पेस्ट कर दूंगा। Return on asset it's equals to A into B, ठक थम।
Control V, alt H P, alt H 0, alt H 0। Done, आ गया। क्या आप देख पा रहे हो कि अपना जो ये चीज है वो बिल्कुल प्रॉपर आ गया? अब देखना हम क्या करेंगे, अब हम थोड़ा सा फोकस जो है ना वो इसके ऊपर लेके जाते हैं, इसको थोड़ा सा बड़ा करते हैं। अपन कोशिश करेंगे कि अपन यहाँ 6 चार्ट लगाएं, ना कि एक चार्ट, ठीक है। कोशिश करते हैं कि 6 चार्ट लगाएं, ना कि एक चार्ट। Now समझिए, सबसे पहला चार्ट अपन क्या लगाएंगे, सबसे पहले अपन रेवेन्यू का चार्ट लगाएंगे, ठीक है। तो अब ध्यान देना थोड़ा सा प्लीज, यहाँ जरूरत पड़ेगी ध्यान की। मेरे को क्या चाहिए, मैं लास्ट 4 साल का ले लेता हूँ, मोर देन सफिशिएंट है मेरा, लास्ट 4 साल के रेवेन्यू ले लेता हूँ। तो मैं क्या करूंगा बड़ी, लास्ट 4 साल का ये और ये कंट्रोल दबा के किया है मैंने, इन दोनों को मैं सिलेक्ट करूंगा, मतलब इसको पहले सिलेक्ट किया, कंट्रोल प्रेस करके रखा और नीचे वाला सिलेक्ट किया। इंसर्ट में गए, बार चार्ट्स में गए और ये 2D column chart मैंने अभी डाउन यहां पर कर दिया है। अब देखते जाना फटाफट क्या करना है, अब समझते जाना। ये वाला जो चार्ट है, ये जो है, इसको मैंने चार्ट पे क्लिक किया और इसको डिलीट किया। फिर मैंने ये पीछे की जो लाइंस है ना, इस पे क्लिक किया, डिलीट किया, ठीक है। ये वाला दिख रहा है आपको, इस पे क्लिक किया, डिलीट किया। सर आपने तो सभी डिलीट कर दिया। हाँ तो करना ही सभी डिलीट है, करना ही सभी डिलीट है। इसको अपन बिल्कुल स्क्वायर में लेके आएंगे, समझिए। आप कंट्रोल प्रेस करके रखेंगे और इसको छोटा करेंगे सर, आप कंट्रोल प्रेस करेंगे, इसको छोटा करेंगे। पहले अपन कंफर्म करते हैं ठीक है यहाँ पर मेरे 6 चार्ट्स आ पाएंगे, मतलब 3 चार्ट्स आ पाएंगे। अगर 3 चार्ट्स मेरे आ रहे हैं तो बहुत ही बढ़िया बात है। अच्छा, इसको पेस्ट करने का तरीका समझ लेना। अब इसको कॉपी करोगे चार्ट को बाहर से कंट्रोल सी, दूसरे कॉलम में जाके पेस्ट करना, उधर ही पेस्ट करोगे तो डबल डेटा दे देगा वो।
बिल्कुल सही है। मेरे तीन चार्ट्स आ पा रहे हैं, मेरा काम हो रहा है बहुत आराम से। अब देखिए इसकी जो आउटलाइन है ना, ये वाली आउटलाइन, इसको आप सिलेक्ट करो, इधर जाओ एंड कलर्स में जाओ, सॉरी इसको सिलेक्ट करो, फॉर्मेट चार्ट एरिया करो, तो ये वाला चार्ट खुल जाएगा आपका, ठीक है। ये जो बॉर्डर है ना, ये बॉर्डर में जाना एंड नो लाइन कर देना, तो अब क्या हो गया है, वो बॉर्डर वाली लाइन हट गई है मेरी, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पर भी नो लाइन कर देना और इधर भी नो लाइन कर देना। अब ध्यान से समझना मेरे को करना क्या है चार्ट के अंदर, ठीक है। मुझे क्या करना है अब, सबसे पहले मेरे को ये बार सिलेक्ट करने, ये वाले, इसमें नीचे जाना है, फिल में जाना है, और फिल में जाके मेरे को इसका कलर कौन सा पिक करना है, मेरा हेक्स कलर, मेरा हेक्स कोड, ये वाला कोड, ठीक है। तो मेरा हेक्स कोड जानने के लिए मैं क्या करूंगा, किसी भी इस पे सिलेक्ट करूंगा, बार पे जाऊंगा, मोर कलर्स पे जाऊंगा, तो ये आपको हेक्स कोड यहाँ से मिल जाएगा। अब आपको बार बार इधर उधर भागने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब फिल पे जाएंगे, यहाँ पर कलर्स में जाएंगे, मोर कलर्स में जाएंगे, और आप सीधे सीधे इधर कस्टम में जाके ये वाला हेक्स कोड कॉपी कर देंगे, हैशटैग लगा देना आगे, ओके कर देना, ठीक है। मैं इसको डिलीट कर देता हूँ ताकि बार बार मेरे को एक ही चीज़ रिपीट ना करनी पड़े, सिर्फ कॉपी पेस्ट होगा तो काम हो जाएगा। Now please understand, ध्यान से समझना। अभी क्या हो गई है, अब मेरी सेल्स हो गई। मैं थोड़ा सा इसको बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको प्रॉपर दिखे। अब देखना, अब मेरे को सेल्स का फिगर तो चाहिए ना, सेल्स किधर है, मेरे को सेल्स का फिगर चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, इधर यहां पर जाऊंगा, ऐड डेटा लेबल, मैंने राइट क्लिक किया इसके ऊपर, add data label, add data labels कर दूंगा। ये आपको दिख रहा होता हुआ, आप डेटा लेबल को क्लिक करोगे, इधर डेटा लेबल को क्लिक करोगे, टेक्स्ट ऑप्शन में जाओगे, टेक्स्ट ऑप्शन में जाके आप, सॉरी लेबल ऑप्शंस में जाओगे, नंबर्स आप ओपन करोगे, नंबर्स ओपन करने के बाद आप नीचे जाओगे और ये जो कैटेगरी है इसको आप नंबर कर दोगे, ठीक है। ये वाली जो कैटेगरी इसको आप नंबर कर दोगे और डेसिमल जीरो कर दोगे, इसका आप डेसिमल जीरो कर देंगे एंड इसको आप यहां से छोटा कर देंगे 7। क्या आप देख पा रहे हो मेरा चार्ट, ये वाला जो चार्ट है पूरा का पूरा सेट है, ठीक है। आपको और बेटर अगर इसको करना है, फॉर एग्जाम्पल चाहते हो आपकी और बेटर और ज्यादा सुंदर लगे, तो आप ये वाला सिलेक्ट करो, शिफ्ट कंट्रोल दबा के दूसरे बाकी के तीन सिलेक्ट करो, ठीक है। ये सिलेक्ट करो, ये एक एक करके कर लो। चलो इसको मैं डी सिलेक्ट करता हूं, पहले ये वाला सिलेक्ट किया मैंने, फिल में गया और इसमें मैं है ना दूसरा फिल करता हूँ, ये वाला, ठीक है। फिर मैं फिल में गया, इसको फिल किया और इस पर थोड़ा लाइटर वर्जन फिल कर देते हैं। इधर गए फिल में, इसमें और लाइटर वर्जन फिल कर देते हैं। आप देख पा रहे हो ये मेरा ऐसा चार्ट कुछ आपको दिखेगा, ठीक है। Now please understand, ये जो नीचे है ना, ये आप देख रहे हो अभी जनवरी आ रहा है लिखा हुआ, आप इसको सिलेक्ट करो सिर्फ ये वाले को, और डेट एक्सेस को यहां पर आपको ऑटोमेटिक लिख देगा एक्सेस ऑप्शन में, टेक्स्ट एक्सेस में चले जाओ, ठीक है, टेक्स्ट एक्सेस में चले जाओ एंड इधर जाके कस्टम्स में जाओ, कस्टम्स में जाके इसको डेट पे जाओ एंड डेट पे जाके आप यहां पर क्या करोगे, फॉर्मेट में सिर्फ YYYY लिख दोगे, ठीक है, एंड ऐड कर दोगे इसको। तो ये मेरा बहुत स्मूथली मेरा पूरा काम हो चुका है। इसको सिलेक्ट करेंगे अपन नीचे वाले को एंड मैं एक बिल्ला से इसको छोटा कर दूंगा, ठीक है। क्या आपको ये चीज़ समझ में आ रही है कि अपना एक चार्ट पूरा रेडी है? ये रेवेन्यू का चार्ट है मेरा, अरे this is the chart of revenue, yes और नो एवरीवन, ठीक है। अब देखना मैं इस पे भी जाऊंगा, इसको भी मैं मेरे कलर में सिलेक्ट कर लेता हूँ, अबाउट the company को भी मेरे कलर में सिलेक्ट कर लेता हूँ, इसको भी मेरे कलर में सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इसको फाइनेंशियल समरी कर देता हूँ। इसमें जो मैंने गैप दिया था ना उसके कारण थोड़ा सा ऑड हो रहा है, तो गैप हटा देता हूँ ना। अभी समझिए अब आपको क्या करना है, अब अपने को क्या करना है वो समझना। इसको मैं बंद करता हूँ, अभी के लिए बंद कर रहा हूँ। मैं बहुत आराम से बता रहा हूँ, क्लास लंबी हो सकती है बट मैं नहीं चाहता था कि दो पार्ट में डिवाइड हो, ठीक है, क्योंकि यार एक ही मॉडल है, एक ही बार में बने तो बेटर है, ठीक है। Now please understand this, मैंने क्या करा है, अब मेरे को इंसर्ट में जाना है, टेक्स्ट में जाना है। इंसर्ट, अच्छा पहले बाहर कहीं सिलेक्ट कर लो, इंसर्ट में गए और इंसर्ट में जाके आपको टेक्स्ट में, ये रहा टेक्स्ट, टेक्स्ट बॉक्स में जाना है और टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट करना है, ठीक है। ये टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट हुआ है। यहां पर अपन लिखेंगे
revenues, that's it, इतना ही करना है। यहां पर आप इसको ऊपर लेके जाओगे रेवेन्यूज को, ठीक है। ये सेंटर अलाइनमेंट जो है ना, अब ये आपको थोड़ा सा जजमेंट लगाना पड़ेगा आपका कि मेरा, अच्छा इसको सबसे पहले बोल्ड कर देते हैं एंड इसको थोड़ा सा छोटा करते हैं। फाइनेंशियल समरी से थोड़ा, फाइनेंशियल समरी 12 है तो ये 11 होना चाहिए, ठीक है। ये कैलिब्री बॉडी है, ये कैलिब्री है, तो इन दोनों को चेंज करके सेम करो, ठीक है, कैलिब्री करो और इस वाले को अपने टेक्स्ट में जाके इसको भी अपन डार्क टेक्स्ट दे देंगे। Shape format, shape outline, no outline, तो ये मेरा ये नॉर्मल हो चुका है, अभी मेरी कोई आउटलाइन नहीं है, ठीक है। Now I don't have any outline, ठीक है। अच्छा, इसको और बेटर करना है ना, तो इसको शेप फॉर्मेट में दे देना और शेप फिल को नो फिल कर देना, ठीक है। तो क्या होगा, अब आप इधर भी लेके जाओगे ना तो कभी फिल नहीं आएगा उसके अंदर। नाउ इसको कर दो आप INR CR, ये 10.5 है ना, इसको भी 10.5 करो, तो सिलेक्ट कर लो, एक साथ बड़ा छोटा कर देना, ठीक है जी। ध्यान से देखिएगा आप क्या कर रहे हैं। ये करा है अपन ने, बहुत सुंदर बनवाऊंगा भाई रिपोर्ट, टेंशन ही मत लो। इसको थोड़ा सा मैं सकड़ा करूंगा, ठीक है ना। प्लीज आप चाहो तो यही चार्ट यहाँ से कॉपी कर लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने आपको सिखा दिया कैसे करना है, that is most important, कि आपको पता होना चाहिए कि करना कैसे, ठीक है। इसकी स्टार्टिंग जो होगी वो स्टार्टिंग यहाँ से होगी। नाउ इसका सेंटर में अलाइन कर देता हूँ यहाँ पर, ओवर here, ठीक है। Now please understand, मैं इंसर्ट में जाऊंगा, इंसर्ट में जाने के बाद अपना ये शेप में जाऊंगा, शेप में जाने के बाद ये लाइन पकड़ूंगा और लाइन से मैं इंसर्ट करूंगा इधर से लेकर के इधर तक का लाइन, ठीक है। ये वाला लाइन इंसर्ट हुआ, शेप फॉर्मेट में गए, शेप आउटलाइन में गए, वेट में गए, वेट को थोड़ा सा मैं बढ़ा के 1 करूंगा, ठीक है। एंड इसको मैं सिलेक्ट करूंगा फिर से,
ये वाला जो लाइन है, ये वाला लाइन फॉर्मेट शेप एंड ये वाले लाइन का जो कलर है, ये कलर अपन ब्लैक ले लेंगे। क्या आपको समझ में आ रहा है क्या हुआ है यहाँ पर? हमने कुछ भी नहीं करा है, हमने बस एक लाइन डाली और कुछ भी नहीं करा है उसके अलावा, ठीक है। अब देखना जी आपको क्या करना है। अब आपको शिफ्ट प्रेस करके रखना है और ये तीनों को एक साथ सिलेक्ट करना है। कंट्रोल सी, इसको ग्रुप कर देंगे, क्या ग्रुप, यहां से ग्रुप कर देंगे, ग्रुप, ठीक है। कंट्रोल सी कंट्रोल we, ठीक है, सॉरी, ये तीनों को कॉपी करो और यहाँ पेस्ट करो। कॉपी करा, इधर आपने पेस्ट कर दिया, तीनों एक साथ पेस्ट होना चाहिए। फिर यहाँ कॉपी किया, यहाँ पेस्ट कर दिया, तीनों एक साथ पेस्ट होना चाहिए। बाकी सब संभाल लेंगे, अभी के लिए जो करना है वो करो, ठीक है। इधर आ जाओ, इसको यहाँ रख दो एंड ये वाला जो है, ये वाला सिलेक्ट किया था आपने, ठक ठक ठक, इसको सेंटर पकड़ लो, अभी सेंटर बना दो। चार्ट्स चाहो तो थोड़े और चौड़े कर सकते हो क्योंकि स्पेस मिल रहा है अपने को चौड़े करने के लिए चार्ट्स को। अब आपने चार्ट्स चौड़े करे हैं तो आपको ये वाले चार्ट्स डिलीट, यार ये फॉर्मेटिंग के टंटे हैं, फॉर्मेटिंग का ही तो गेम है पूरा, और क्या। रिपोर्ट की जो क्वालिटी आएगी लास्ट में वो देखना, आप फिर बात करेंगे अपन, ठीक है। इरिटेट हो रहे हो तो छोड़ के जा ही सकते हो, कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। इसको देखना जी, यहाँ पर जाएंगे अपन, ये वाला फॉर्मेट में जाएंगे, शेप फिल में जाएंगे और नो फिल कर देंगे, ठीक है। क्योंकि वो पहले वाइट आ रहा था ना, देखो यहाँ पर पहले वाइट आ रहा था ना, तो वाइट अब नहीं आएगा। कॉपी करेंगे, यहाँ आएंगे, पेस्ट कर देंगे चार्ट को एंड ये मेरा चार्ट बराबर पेस्ट हो गया। बिल्कुल भी ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए, तीनों का लाइन लेंथ सब कुछ बिल्कुल सेम होना चाहिए। सिमिलर ही दिख रहा है मेरे को विजुअली, अभी सिमिलर अपील हो रहा है। थोड़ा सा आप इसको छोटा करके देखोगे तो आपको और बेटर अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी इसकी, ठीक है। आप देख रहे हो कितनी प्यारी रिपोर्ट तैयार हो रही है, देखते रह जाओगे जब लास्ट के अंदर अपन रिपोर्ट तैयार करेंगे तो। Now please understand, please understand. अब आपने क्या करना है यहाँ पर, अपन अगला चीज क्या करेंगे वो समझना। मेरे रेवेन्यू मैंने करें, ठीक है। अब यहां पर आप नेट प्रॉफिट कर दो, नेट प्रॉफिट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। ये वाला लिया, इस चार्ट को सिलेक्ट किया, सिलेक्ट डेटा में गए, सिलेक्ट डेटा में गए। अब देखना आपको क्या करना है। ये जो आपकी लाइन सिलेक्ट करी ना आपने, कौन सी वाली बोल रहा है वो, 43 वाली जो लाइन है ना, इस 43 वाली लाइन को यहां से चेंज करके 42 करना है बस, और कुछ भी नहीं करना है आपको।
यहाँ पर आप जाओ, सिलेक्ट डेटा करो, ठीक है, एंड चार्ट रेंज है ये वाली आपकी, इसको आप डिलीट कर दो चाहो तो यहाँ से, ठीक है। एंड फिर यहाँ पर आप 4 साल का डेटा ये पिक किया, कंट्रोल दबाया और ये नेट प्रॉफिट पिक किया, ठीक है, और ओके कर दिया। अभी क्या भसड़ मारी हो गई है ये आपको फिर से करना पड़ेगा। कर देते हैं, 2 मिनट लगेंगे, कोई बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, 2 मिनट लगते हैं, इससे ज़्यादा टाइम लगेगा ही नहीं, ठीक है। सबसे पहले वो चार्ट की फॉर्मेटिंग चेंज हो रही है एक्चुअली, और कुछ बात नहीं है। कलर में गए, ये मैंने सिलेक्ट कर लिया, आपको जो रखना है वो रख देना, आपको शेडेड रखना है शेडी रख दो, आपको बड़ा हुआ रखना है बड़ा हुआ रख दो, जैसा रखना है वैसा रख दो, ठीक है। मैं अभी आपको टाइम बीइंग, क्योंकि बहुत टाइम लग जाएगा इसलिए मैं आपको ये चीज़ नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। Now data label पे गए, ठीक है। यार एक्चुअली अगर अपन वो करते हैं ना तो शायद नहीं होता, अपन ने नया डेटा सिलेक्ट किया ना, एक बार ट्राई करके देखते हैं, नया डेटा सिलेक्ट कर लिया शायद इसलिए प्रॉब्लम दे रहा होगा, ठीक है। मैं डेटा लेबल सिलेक्ट करता हूँ यहाँ से, और मैं क्या करता हूँ ना बड़ी, इसको मैं 40, मेरे को नेट प्रॉफिट चाहिए ना, इधर नेट प्रॉफिट चाहिए तो नेट प्रॉफिट 36 में भी मिल जाएगा, 42 में भी मिल जाएगा। 42 सिलेक्ट करता हूँ, इधर 42 लेता हूँ एंड मैं इसको करता हूँ F42 तक। नहीं, उसने क्या करा है, गलती हो गई, समझा। आपको है ना कीबोर्ड का यूज़ नहीं करना है बिल्कुल भी, ध्यान रखना। यहाँ पर आप 42 लो, इधर भी जाओ, इधर भी 42 लो, ओके कर दो। It is getting changed. चलो anyways it is one in the same thing. यहाँ पर आप जाओ, इसको सिलेक्ट करो, अच्छा आपका प्रैक्टिस होगा, बहुत बढ़िया बात है ये तो। एंड यहाँ पर आ जाओ, ठीक है। फिर इंडिविजुअली इसको सिलेक्ट करो, सिर्फ इसको सिलेक्ट करो एक बार दबा के, ऊपर जाओ फिल में एंड ये दबाओ, सिर्फ इसको इंडिविजुअली सिलेक्ट करो, फिल में ये दबाओ, फिर इसको इंडिविजुअली सिलेक्ट करो, फिल में ये दबाओ। हाँ जी, डेटा लेबल ऐड करना है, ऐड डेटा लेबल ऐड करें। डेटा लेबल क्या प्रॉब्लम हो रही है? वही सेम प्रॉब्लम हो रही है। यहाँ पर जाओ, लेबल ऑप्शंस में जाओ, टेक्स्ट ऑप्शंस में जाओ, सॉरी लेबल ऑप्शंस में गए आप, एक सेकेंड ना, मैं लेबल को सिलेक्ट करूंगा सिर्फ, इधर जाऊंगा, कहाँ पर है यार ये, इधर लास्ट वाले में नंबर्स पे जाऊंगा, नंबर्स में इसको मैं जनरल की जगह नंबर कर दूंगा, डेसिमल 0 कर दूंगा, ठीक है। इसका आप देखो 7 है तो इसको भी 7 करना है, 7 कर देंगे, छोटा कर दो, ऑटोमेटिकली छोटा हो जाएगा।
7, ठीक है। एंड नंबर्स में जाके जनरल नंबर करेंगे एंड इसको 0 कर देंगे, ठीक है जी। क्या हो गया हमारा, हमारा नेट प्रॉफिट आ गया, हमारा नेट प्रॉफिट आ गया, ठीक है। Now please understand, क्या नेट प्रॉफिट आ गया? बिल्कुल आ गया। अब देखिए, अब देखिए, अब मेरा यहाँ पर क्या करना है मेरे को, इसको मैं total assets graphical representation करना है अपने, और कुछ भी नहीं करेंगे, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है और कुछ भी नहीं है, ठीक है। सिलेक्ट डेटा में गया क्योंकि करना तो है मेरे को चेंज, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ठीक है। तो मैं इसको सिलेक्ट किया, कंट्रोल दबा के रखा और ये जो एवरेज टोटल असेट है ना, इनको सिलेक्ट किया, ठीक है, ओके किया। ये दो क्यों आ रहा है? अच्छा मैंने दो सिलेक्ट किया इसलिए दो आ रहा है। एक सिलेक्ट करो आप नीचे वाला एंड आपको ये ऊपर दिख जाएगा एवरेज टोटल असेट। इसको टोटल असेट को है ना एवरेज लगा दो नंबर, एवरेज, ठीक है। और मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर दूंगा, इसको सेंटर में ले आऊंगा, ठीक है। समझिए फटाफट होगा अब तो यार, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। इसको सिलेक्ट किया, कलर में गए, ठक, रिसेंट ये वाला ऐड किया, इसको सिलेक्ट किया, कलर में गए, ये थर्ड शेड ऐड किया, इसको सिलेक्ट किया, कलर में गए, ये वाला शेड ऐड किया, इसको सिलेक्ट किया, कलर में गए, ये वाला शेड ऐड किया। मेरी रिपोर्ट बन चुकी है बराबर, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम है यहाँ तक? किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, समझ में आ रहा है? Now please understand, ठीक है, प्लीज अंडरस्टैंड this. आपने अब क्या करना है वो समझना। मैं है ना और नीचे लाइन ऐड कर रहा हूँ। ये लाइन कैसे ऐड हो रही है अगर नहीं मालूम है, याद नहीं है तो कंट्रोल शिफ्ट और प्लस, और न्यूमेरिक वाला प्लस नहीं, ये वाला प्लस जो ऊपर है कीबोर्ड। मैंने लाइन अभी ऐड करके उसको नीचे कर दिया क्योंकि मेरे को और चार्ट्स डालने हैं ना अभी। तो मैं इन तीनों को सिलेक्ट करूंगा, कॉपी करूंगा और मैं यहाँ जाऊंगा नीचे, एक लाइन छोड़ के इधर पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। क्या आपको समझ में आ रहा है मैं क्या कर रहा हूँ? क्या आपको समझ में आ रहा है मैं क्या कर रहा हूँ? क्या दोनों रेवेन्यू बराबर है? अब दोनों रेवेन्यू बराबर है, ठीक है, पहले भी दोनों रेवेन्यू। इसको सेंटर लेके आओ भाई, ये जो है ना लाइन, ये लाइन थोड़ी और बड़ी हो सकती है। ये सब चलो, ये सब टंटे बाद में संभाल लेंगे, ठीक है। पहले चार्ट्स कंप्लीट करते हैं। अब मेरे को क्या चाहिए? रेवेन्यू, नेट प्रॉफिट और एवरेज टोटल असेट है मेरे पास, ठीक है। अब मुझे क्या चाहिए यहाँ देखना, मेरे को मार्जिन चाहिए, असेट टर्नओवर चाहिए, इक्विटी मल्टीप्लायर चाहिए, यही तीन चीजें चाहिए।
Net margins percentage, yes और नो एवरीवन? इसको सिलेक्ट करो, डेटा में जाओ, सिलेक्ट डेटा में जाओ, थोड़ा सा नीचे आ जाओ, या फिर इसको नेट मार्जिन की जगह हम क्या कर सकते हैं, करेक्ट, चलो बहुत बढ़िया, नेट मार्जिन और सेट टर्नओवर की तो जरूरत नहीं है अपने को, अपन है ना ROE ROA करते हैं। चलो बहुत बढ़िया, ये बहुत अच्छा आइडिया है, ठीक है। What will do is will first plot the ROE over here. तो ROE कैसे प्लॉट करेंगे अपन? अच्छा, यहाँ पर गलती से ROE लिख दिया ROA की जगह, उसको मैं करेक्ट करवा रहा हूँ। तो मैं इसको सिलेक्ट करूंगा, यहाँ तक कंट्रोल प्रेस करके रखूंगा और return on equity सिलेक्ट कर लूंगा, ठीक है, और मैं ओके कर दूंगा। इसको है ना रिटर्न ऑन असेट कर दो यार। समझ में आ रहा है आपको क्या करा है अपन ने, समझ में आ रहा है? return on equity देखो आप, क्या कम होके ज़्यादा हो रही है क्या? return on equity यहाँ से कंटिन्यूसली 5 से 9 पे गई है, फिर 11 पे गई है, फिर 15 पे गई है, ठीक है। 9 पे जाने का रीज़न क्या है? ऑपरेटिंग एफिशिएंसी कमजोर हो गई है कंपनी की during the year. Operating efficiency अपन ने पढ़ा था लास्ट वाला, यार अगर किसी ने भी फर्स्ट वाला बेसिक कंसेप्ट नहीं समझा है ना तो ये किसी काम का नहीं, आप सिर्फ मॉडल बना रहे हो बिना दिमाग लगाए, ठीक है। तो that is totally up to you आपको क्या करना है, बट अगेन मैं एडवाइस करूंगा कि आप फर्स्ट वाला जरूर देखो, ठीक है। ये मैंने क्या करा है, इसको मैं return on equity करता हूँ, return on equity, ठीक है, return on equity करा, हाँ जी, इसको मैं सेंटर में लेता हूँ। फिर आप ऊपर से ही सिलेक्ट कर लो, बेस्ट रहेगा। कॉपी किया, कंट्रोल सी कंट्रोल we, नीचे लेके आ गए एंड इसके साथ एक चार्ट ये, एंड फिर कॉपी किया एंड इसको लेके आ गए एंड इसके साथ एक चार्ट ये वाला। हाँ जी, अब समझिए, ठीक है, अब समझिए, समझना मैं आपको बता दूंगा अलाइनमेंट वगैरह कैसे करना है, तो कोई बहुत दिक्कत नहीं है। पहले चार्ट्स अपन सॉर्ट कर लें एक बार, इनको थोड़ा सा नीचे उतार के अलाइन ही कर दो, चलो ठीक है, चलो ध्यान से। अभी क्या करना है, मैं पहले चार्ट कर रहा हूँ, फिर चार्ट्स की फॉर्मेटिंग एक साथ कर दूंगा। रिटर्न ऑन, आप चाहो तो इसको 2x पे देख लेना, असेट्स, परसेंटेज बनाया। अगला, ठीक है, अगला देखो आप, अगला मैं करूंगा इसका फाइनेंशियल लेवरेज, ठीक है, फाइनेंशियल लेवरेज, फाइनेंशियल लेवरेज करके इसको छोड़ दो। अब समझो, इधर गए, डेटा लेबल पे गए, सिलेक्ट डेटा किया, नीचे आ गए रिटर्न ऑन असेट के ऊपर, ठीक है, ये सिलेक्ट किया, कंट्रोल दबा के रखा, ये वाला सिलेक्ट किया, इंटर कर दिया, ऊपर जाके देखिए आगे 4 साल के ही आए। फाइनेंशियल लेवरेज पे गए, यहाँ पर गए, सिलेक्ट डेटा, क्योंकि एक्स में ना तो वो तो रिक्वायरमेंट ही नहीं है कुछ भी ब्रैकेट खोल के लिखने की। फाइनेंशियल लेवरेज में गए, यहाँ से यहाँ तक सिलेक्ट किया, कंट्रोल प्रेस करके रखा और ये मेरा इक्विटी मल्टीप्लायर आ गया। फाइनेंशियल लेवरेज मेरा कंसिस्टेंट है, ठीक है। आप चाहो तो इसको एक HO कर दो तो आपको दिखेगा कितनी कंसिस्टेंसी कितनी नहीं, बट यहाँ पर आपको फाइनेंशियल लेवरेज भी बीच में डिप हुआ है। 4 देखो ना, 1.14 से 1.11 आया और आखिरी के दोनों कॉमन है, बिल्कुल इक्वल है, तो ये उसने इक्वल करा है, ठीक है। अब देखिए फटाफट कैसे करना है इसको बिना किसी देरी के, ठीक है। ये करा, कलर में गए, सर इतनी चार्टिंग सिखा दोगे तो कैसे काम चलेगा, ये करा, कलर में गए, एक साथ करते जाओ यार, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिल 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 ऊपर ठक, सॉरी। चलिए जी, इसको एक एक करके करते जाते हैं फटाफट। मैं देखता हूँ फॉर्मेट पेंटर यहाँ चलेगा नहीं वैसे, चलो कोई बात। चार्ट्स में गए, ये वाला सिलेक्ट किया, ऊपर गए फिल में, ठक, ये वाला सिलेक्ट किया, कलर में, ऊपर गए फिल में, ठक, ये वाला सिलेक्ट किया, ऊपर गए फिल में। सिमिलरली ये वाला सिलेक्ट किया, एक बार ही जाना है ऊपर, फिल में गए, ठक, सिलेक्ट किया, कलर, ठक, सिलेक्ट किया, कलर, ठक। समझिए ध्यान से, ये वाला कलर में गए, कलर में गए, कलर में गए, ध्यान से। क्या आपका ये चार्ट एकदम दुरुस्त हो चुका है? दुरुस्त हो चुका है, कोई प्रॉब्लम नहीं। आप क्या करना है अपने को, क्या करना है फटाफट, कुछ भी नहीं, सिर्फ डेटा लेबल्स लगाने। Add data label, data label आ गए, डेटा लेबल को सिलेक्ट किया, 7 पे लेके आए, ठीक है। यहाँ पर गए, नंबर में गए, इसको फटाक से अपने को नंबर करा और डेसिमल के आगे 0 हटा दिए।
इंटर मार दिया, ठीक है। ये मेरा करोड़ में टोटल एसेट हो गया, ठीक है। यहाँ पर गए, ऐड डेटा लेबल किया, कुछ भी नहीं करना है डेटा लेबल में, तो इसको अपन ने 7 कर दिया, ठीक, 7 कर दिया। यहाँ पर गए, ऐड डेटा लेबल किया, डेटा लेबल पे गए, इसको रिड्यूस कर दिया, 7 पे कर दिया। यहाँ पर गए, ऐड डेटा लेबल पे गए, डेटा लेबल को हमने रिड्यूस कर दिया। क्या आप देख रहे हो कि अपना ये चार्टिंग कंप्लीट हो गई है पूरी। अब समझना क्या करना है इसके बाद अगली चीज़, ठीक है, अगली चीज़ क्या करना है वो समझिए, ठीक है। अब मेरे को क्या करना है ना बॉस, समझना ध्यान से। हाँ जी, ये पूरा का पूरा मैंने बनवा दिया ऐप से। कितना टाइम हो चुका है रिकॉर्डिंग करते हुए, 1 आवर हो चुका है। बहुत बढ़िया, बड़ा लंबा वीडियो है, मज़ा आएगा आप लोगों को, ठीक है। रहना मेरे साथ यार। अभी तक का काम अगर अच्छा लगा है ना तो कमेंट में लिखो कि आपको बहुत मज़ा आया है, ठीक है। अगर आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो सब्सक्राइब करो, आप लर्नर हो, आप यहाँ तक अगर बैठे हो तो डेफिनेटली आपको सब्सक्राइब करना ही चाहिए। चलो जी आगे बढ़ते हैं, समझते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, समझते हैं कैसे करना है। अब देखना क्या करेंगे अपन। सबसे पहले ना मैं एक व्यू लेना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, कंट्रोल आपको अभी करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मैं यहाँ तक जाऊँगा क्योंकि मेरे को समरी भी लिखनी है नीचे, एंड मैं कंट्रोल 1 प्रेस करूँगा। तो कंट्रोल P press किया मैंने और मैंने यहाँ से सिलेक्शन प्रेस किया है सिर्फ, ठीक है। तो अभी तक हुआ नहीं है। अब मैं बैक गया और मैंने क्या किया, ये पेज ब्रेक वाला व्यू लिया एंड पेज ब्रेक वाला व्यू लेके what will I do is, मैंने इसको यहाँ से ब्रेक किया, ठीक है, यहाँ से मैंने ब्रेक किया और ये वाला जो पेज ब्रेकर है इसको मैं ऊपर चढ़ाया इधर तक, ठीक है, और ये वाला पेज ब्रेक है इसको यहाँ करा। अब मैं एक बार है ना फिर से व्यू ले रहा हूँ कंट्रोल P करके, कैसा लग रहा है, ठीक है, this and इसके बाद दिस। चलो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही सुंदर। अपन करेंगे इसको, फॉर्मेटिंग पूरी संभाल लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब पेज ब्रेक व्यू ही चलने दो इसको, ताकि मेरे को समझ में आए कि अपने को कितना कितना समरी बनाना है, कितना समरी रखना है। इसको मैं और लाइंस ऐड कर रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। अब समझिए, हमने फाइनेंशियल समरी तो ऊपर लिख ही दिया था ये वाला, ठीक है। इसको है ना अभी यहाँ से थोड़ा सा 6 पे ले जाओ, ठीक है, 6 पे ले जाओ।
समझना। अब मैं क्या करता हूँ ना, इसको एक एक स्टॉप और बड़ा करता हूँ, मज़ा नहीं आ रहा है इसमें यार, जहाँ मज़ा नहीं आ रहा है वहाँ कैसे मज़ा आएगा। लेबल भी एक बड़ा करते हैं, 8 करते हैं लेबल्स को। भाई it is not that easy to enter into the finance industry ना, ये सभी करना पड़ेगा पूरी लाइफ। क्या करोगे बाबू, देख लो, अभी भी मौका दे रहा हूँ आपको, निकलना है तो निकल जाओ, कल मार दो कल्टी, ठीक है, नहीं निकलना है तो बैठे रहो, सीखते रहो मेरे साथ, ठीक है। चलो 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 फटाफट फटाफट आगे जल्दी से, ठीक है, आगे बढ़िए जल्दी से। चलो एक सेकेंड दो, ब्रेक लेके आया था, ठीक है, मतलब ब्रेक लेने गया था, ब्रेक लेके नहीं आया था, ब्रेक लेके आया हूँ, ब्रेक लेने गया था। चलो फिर से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा भाई, ठक ठक ठक, बहुत बढ़िया मॉडल बन रहा है, I am so happy, दिखने में तो अच्छा लग रहा है, ठीक है। अच्छा वैसे ही अगर आप ब्रिटानिया का बनाओगे तो क्या रेड कर दोगे सारे के सारे, सिंपल सा लॉजिक है, सोचना ही नहीं है। मारिको का बनाएंगे तो सर मारिको का लोगो कलर लेंगे, जो लोगो कलर लोगे ना, जो लोगो लोगे उस कलर का मॉडल बनाना है, ठीक है। सर व्हाइट कलर का लोगो है, व्हाइट कलर का लोगो नहीं होता है राजा, ठीक है। जो ब्रांड जो कलर उस पर्टिकुलर कंपनी को रिप्रेजेंट करता है उसका बनाओ, सुंदर लगेगा और कुछ भी नहीं। Infosys blue, TCS blue, Yes Bank, sir Yes Bank का थोड़ा ना बनाएंगे, बिल्कुल सही, येस बैंक का क्यों बनाएंगे, बर्बाद कंपनी। IDFC red, जो मरून, जो भी कलर है, ठीक है। अब समझो, अब मैं क्या करूंगा, इधर जाऊंगा, DMart latest results summary ROE, ठीक है, लेटेस्ट रिजल्ट समरी करो, खोलो फर्स्ट न्यूज़, ये लेटेस्ट नहीं है, न्यूज़ में जाएंगे, ये वाला 1 मंथ अगो है ना, 1 वीक अगो, ऐसा मत करो, ये मज़ा नहीं आएगा अपने को। ये हाँ जी, अब मैं क्या करूँगा, किधर गया, ये रहा, ठीक है। अब आपने क्या करना है, इंसर्ट में जाना है, इंसर्ट में जाके आपको टेक्स्ट में जाना है और ये वाला पूरा का पूरा कर देंगे एक मिनट यहाँ तक, ठीक है। समझ रहे हो आप क्या करना है, समझ रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो वैसा, ठीक है। चलो कुछ भी यार, आपको जो करना हो, यहाँ इंडिपेंडेंट हो आप, ठीक है। यहाँ पर आपको जो लिखना हो वो लिखो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं ये लिख रहा हूँ। अरे राजा बाबू कॉपी नहीं करने दे रहे हो तुम, कॉपी किया, कोई बात नहीं। अभी इकोनॉमिक टाइम्स थोड़ा हरामी है तो मैं तो जुगाड़ निकाल लूँगा, आप अपने हिसाब से देख लेना। मिसेस के बाद मैं इधर स्ट्रीट एस्टिमेट्स करता हूँ, इसको not bold करते हैं, ठीक है। और देखते हैं आगे क्या मिलता है इस आर्टिकल में। बाप रे, इकोनॉमिक टाइम्स वाले ने तो बहुत ही फजीयत करा रखी है, कैसे कोई बंदा कॉपी करेगा।
यहाँ से ऐसे ऐसे कर लेते हैं। चलो मैं घबरा गया, क्या हो गया यार। चलो सबसे बढ़िया प्रिंट करो, इधर आओ इधर आओ। अब देखते हैं कॉपी हो रहा है क्या। कंट्रोल P press करो, PDF में डाउनलोड कर लो, सबसे बढ़िया ऑप्शन वही है। ये वेन्यू सुपरमार्ट मैं इधर खींच के ले आया हूँ आपके लिए। अब यहाँ से तो कोई नहीं रोक पाएगा अपने को, ठीक है। अपने को बेसिक फाइनेंशियल समरी लेनी लेटेस्ट क्वार्टर की, ठीक है, और कुछ भी नहीं है इसके अलावा, ठीक है। अपने को बेसिक समरी लेनी है 2 क्वार्टर्स की, कॉपी करेंगे, हाँ जी। और देखो कुछ ऐसा मिलता है क्या,
ये ठीक लग रहा है मेरे को। रेवेन्यू यार हर कंपनी का अलग अलग होगा, जिसका जो मिल जाए आपको 4-5 पॉइंट यहाँ डालने और कुछ भी नहीं है बस। चलो जी, अपना काम हो चुका है, ठीक है। अब आपने क्या करना है, इसको सबसे पहले तो इसको कैलिब्री में करना है, ठीक है। फिर अपने इसको अपने क्या करेंगे, इसको शेप में जाएंगे, शेप में नहीं जाएंगे, इंसर्ट में जाएंगे, इंसर्ट में भी नहीं जाएंगे, कहाँ जाएंगे, बुलेट्स, ठीक है, बुलेट्स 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 कॉपी करेंगे, इसको थोड़ा सा बड़ा करते हैं, ठीक है जी। समझिए अब क्या करना है अपने को, कुछ भी नहीं करना है ब्रो, बिल्कुल एकदम सनसनाटे में नीचे लेके आ जाओ इसको थोड़ा सा, इसको और नीचे कर, यहाँ पर जा, ठीक है, रीसेंट अपडेट्स, इसको कैलिब्री कर, बोल्ड कर, कलर अपना वाला कर और बड़ा कर। फिर ये बॉक्स को पूरा सिलेक्ट कर, शेप फॉर्मेट में जा, शेप आउटलाइन में जा, नो आउटलाइन कर दे। सॉर्टेड हो गया बिल्कुल काम मेरा। क्या काम बिल्कुल सॉर्टेड हो चुका है? जल्दी से बोलो हाँ के ना बोलो। <laughs> ठीक है चलो, मेरा पेज नंबर 1 जो है ना रिपोर्ट को एकदम टंच क्लियर हो चुका है। Page number 1 is absolutely perfectly clear. Okay, अब अपने क्या करना है वो समझना। फा फा फा, हाँ जी, अब मैं सिर्फ पेज नंबर 1 सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ तक सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है, कंट्रोल पी करता हूँ, सिलेक्शन में जाता हूँ। मैं जब सिलेक्शन में जाऊँगा, पेज नंबर 1 सिलेक्ट करूँगा, कंट्रोल पी करूँगा, तो इसमें भी स्पेस की और गुंजाइश बचती है।
लेटर की जगह A4 कर देंगे सबसे पहले तो, A4 मत करो, लेटर ही रखो, बेटर लग रहा था, गोल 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 गोल। एंड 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 अब मेरे को क्या करना है इसमें, सिंपल सा लॉजिक है, मेरे को मेरे फिगर्स थोड़े बड़े करने पड़ेंगे, इसका ये मतलब है। ठीक है चलो, मेरे को ये चाहिए ना यार, मेरे को रीसेंट अपडेट चाहिए, इन्फॉर्मेशन चाहिए कंपनी के बारे में, मेरे को एक पूरा पेज इस पर कवर करना है, कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है बहुत ज़्यादा, मतलब it is not something, क्योंकि फॉर्मेटिंग का इशू है तो तभी हो जाएगा। देखो हाँ जी ठीक है, अब देखो, अब ये जो अपन ने रीसेंट अपडेट्स यहाँ पर डाले हैं कंपनी के, ये वाले, इसको आप इंडेंट में जाके, नहीं इंडेंट नहीं होगा, ये वर्ड नहीं है ना, चलो परफेक्ट, ठीक है, बिल्कुल परफेक्ट है। Now please understand this, एक बार और करके देखता हूँ। कंट्रोल पी, अभी भी जगह की गुंजाइश है तो मैं चार्ट्स थोड़े बड़े कर दूंगा, मेरा ये बड़ा हो जाएगा, मेरा ये वाला बहुत बड़ा हो जाएगा। मार्जिन्स को नैरो अगर मैं करता हूँ और मैं इस मार्जिन को कस्टम मार्जिन लेता हूँ, जहाँ पर मैं सब तरफ 0.6 करता हूँ, टॉप 0.6, बॉटम 0.6, राइट 0.6, लेफ्ट 0.6 और ओके करता हूँ। ठीक है, और फिर कस्टम में जाता हूँ और इसको सेंटर ऑफ the page लेता हूँ वर्टिकली ना, कस्टम में जाता हूँ, सेंटर ऑफ the page नहीं लेता हूँ, और ये हेडर फुटर जो है ना इनको मैं 0 0 कर देता हूँ, हेडर 0 दे, फुटर 0 दे। ओके, अब मैं लेता हूँ वर्टिकली।
Yes yes yes, things are getting set baby, चीज़ें सही हो रही है। ओके हाँ चलो अब देखना, एक काम और कर सकते हैं, इसको थोड़ा और सुंदर अगर बनाना है तो एक लाइन ऊपर डाली, ठीक है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो लाइन है ना, ये वाली लाइन जो है, ये वाली जो लाइन है, इसको थोड़ी सी छोटी करो। इसको ध्यान रखना कहाँ तक करनी है अपने को, 7.5 तक रखो इसको, या इसको 9 10 कर दो, चलो 15 पिक्सल कर दो इसको। एंड इस वाले को है ना पूरा का पूरा इससे फिल कर दो, ठीक है। एंड and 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 ये जो व्यू बन रहा है ना मेरा, ये वाला, मतलब मैं क्या करूँगा, क्या चाह रहा हूँ आपको खुद समझ में आ जाएगा। अभी मैं पेज ब्रेक में जाता हूँ फिर से, ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है भाई, सीखना पड़ेगा, सीखते सीखते चीज़ आएगी। एंड इसको मैं ऊपर लेता हूँ, ठीक है। What I do is मैं अच्छा पहले इसको सिलेक्ट कर लेते हैं, शेप में जाते हैं, फिल में जाते हैं एंड नो फिल कर देते हैं। तो क्या होगा, वाइट वाइट वाला कोई दिक्कत नहीं देगा, ठीक। एंड मैं यहाँ पर एक लाइन और ऐड करता हूँ, एंड इस वाली लाइन जो है, ये वाली जो लाइन आ रही है, इसको भी यहाँ तक सिलेक्ट करता हूँ, इसको भी 15 करता हूँ और इसको भी इससे फिल कर देता हूँ। अब देखो क्या हो रहा है, कंट्रोल पी, ये देख रहे हो आप, अपने को सिर्फ फॉर्मेटिंग ही सेट करनी है ना, वो मैं करके बताऊंगा आपको, कोई प्रॉब्लम एकदम परफेक्ट आएगा। Now please understand, यहाँ तक ले लो। चलो ध्यान से देखिए, ठीक है। रिजल्ट अपडेट्स है, एंड रिजल्ट अपडेट्स के बाद रिजल्ट अपडेट्स थोड़ा नीचे करते हैं अपन। अब चार्ट्स पे आते हैं, चार्ट्स को प्रॉपर अलाइन करते हैं। नॉर्मल पे आ जाओ, नहीं तो बार बार पेज बंद दिखेगा पीछे, वो बहुत तकलीफ देता है, ठीक, समझना। शिफ्ट दबा के इसको सिलेक्ट करते जाओ,
ना, ठीक है, इसको राइट हैंड साइड में लेके जाएंगे थोड़ा सा, और ये शिफ्ट दबाते जाओ, सिलेक्ट करते जाओ, इनको राइट हैंड साइड में बिल्कुल सेंटर में लेके जाएंगे। अच्छा, अभी क्या दिक्कत हो रही है मैं समझा देता हूँ आपको। ये वाला जो लाइन है, ये वाली लाइन हटा दो क्योंकि लाइन छोटी पड़ रही थी, अपन ने चार्ट चौड़ा करा था, याद है आपको। तो मैं क्या करूँगा, इसको कॉपी करूँगा, यहाँ पर ला के पेस्ट कर दूँगा, कॉपी करूँगा, यहाँ पर ला के पेस्ट कर दूँगा। अब देखिए ये जो आपका रिटर्न ऑन असेट है ये सेंटर में नहीं आ रहा था तो इसको सेंटर में लेके आए। ये चार्ट है, चार्ट भी सेंटर में नहीं था तो इसको इस चार्ट को सेंटर में लेके आए। फाइनेंशियल लिवरेज के साथ भी सेम इशू है, सेंटर में नहीं था तो इसको सेंटर में लेके आए। ये जो चार्ट है इसको हल्का सा मैं नीचे किया और इनको भी थोड़ा ऊपर कर लो, बेटर लगेगा, क्योंकि वो बहुत चार्ट में घुस रहा है वो, तो मेरे को वैसा नहीं चाहिए। यस, परफेक्टो। ये आंखों से देख के समझने पड़ेगा, तुम आंखों से बताना हम समझ जाएंगे, वो वाला फंडा है, समझ रहे हो आप? हाँ जी, बेसिकली मेरे को नीचे और दो अगर मिल जाएंगे तो मेरा काम हो जाएगा। अब मैं क्या करता हूँ, कस्टम में जाता हूँ, कस्टम मार्जिन में जाता हूँ। अब ये जो मेरा लेफ्ट है ना, जो लेफ्ट वाला मार्जिन है, ये मेरे को तो ये थोड़ा बड़ा, समझ रहे हो आप क्या हो रहा है, समझ रहे हो, समझ रहे हो? और बड़ा चाहिए, इसको 1 कर देते हैं, ठीक है, इसको 1 कर देते हैं। अब समझिए, ठीक है, वापस इधर आए, स्क्रीनर में गए, एवेन्यू सुपरमार्ट में नीचे आए, ट्रांसक्रिप्ट तो है नहीं अपने पास, पीपीटी ओपन करी, ये वाली लेटेस्ट क्वार्टरली रिजल्ट की पीपीटी ओपन करी, इधर आए नीचे, समरी दे रहा है बस, Avenue Supermart quarterly result management commentary, ये रहा, मिल जाएगा भाई, ये ढूंढना पड़ेगा अभी तो। या फिर आप एक काम करो, आप ये बढ़ा दो अपने और बढ़ा दो, as guided by the management pre Avenue Supermart copy करा मैंने इसको, ठीक है, पेस्ट करा, वापस आए, कॉपी किया। दिमाग लगाना पड़ेगा भैया, पढ़ना पड़ेगा और कुछ भी नहीं, नॉर्मल है, ठीक है। ये हटा देता हूँ, चल चेक कर लेते हैं एक बार, बराबर बैठ रहा है क्या।
Yes.
Yes sir, yes sir, 3 bags full. ठीक है ना, ध्यान से मैं देखता हूँ यार, आप लोग जो फाइनेंशियल मॉडल लिंक्डइन पे डालते हो ना, बहुत ही घटिया फॉर्मेटिंग होती है, तो मैं थोड़ा प्रिंटिंग पे इस बार थोड़ा आपको सिखा देता हूँ कैसे होगा। मतलब उसकी फॉर्मेटिंग बहुत ख़राब हो जाती है और कुछ भी नहीं है, ऐसा घटिया तो नहीं होता, सबकी मेहनत रहती है भाई। ये मार्जिन लाइन दिख रही है, इससे बाहर जा रहा है तो पकड़ के अंदर टानो, तो पकड़ के अंदर टानो। भाई ये सब है ना, ये रिपोर्ट एक बार आप बना के किसी एम्प्लॉयर को दिखाओगे, समझ में आएगा ना यार, your skill has been improve, drastically improve. ठीक है, चलो ध्यान से। अब मैं क्या करूँगा, एक रो और इंसर्ट कर दूंगा इधर, ताकि और क्लीनलीनेस आ जाए रिपोर्ट में। मैं मेरे खुद को साइड में करता हूँ और देखते हैं इसमें क्या हो सकता है। इसका साइज़ 12 है, इसका साइज़ 11 है, समझ में आया? इसको भी 12 करो, मतलब ये वाला जो है ना, ये वाला साइज़, इसको भी 12 करो, इसको करो आप 12, ठीक है। एंड 12 करोगे तो क्या हो रहा है, 12 करने में ये वाला ऐसा करो, इसको नीचे करो। यही फॉर्मेट यूज़ कर लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप शुरू से स्क्रैच से बनाना ये मैं चाहता हूँ। Now please understand, समझिए, हो गया, समझ में आ रहा है? अब एक काम करेंगे, इसको अपन दूसरे साइज के पेपर में डाल के देखते हैं, A4 में डाल के देखते हैं। तो A4 के अंदर क्या हो रहा है, एंड इसकी मार्जिन है ना, नो स्केलिंग करते हैं। नो स्केलिंग जब आप करोगे और प्रिंट सिलेक्शन करोगे तो ये ऐसा जा रहा है ना, परफेक्ट। इसको shift page to one fit आ गया, समझ में आ गया आपको? ठीक है, अभी क्या करना है, कस्टम करना है मार्जिन को। ऊपर दिख रहा है आपको, इसमें है ना, मैं हेडर में 0.4 डालता हूँ, देखते हैं एक बार डाल के क्या होता है। नहीं हो रहा कुछ। कस्टम में जाएंगे, जो टॉप है ये वाला, इसको 0.9 करो, क्या आप देख पा रहे हैं? बिल्कुल परफेक्ट अलाइनमेंट हो गया रिपोर्ट का। Report is now perfectly aligned, ठीक है। पेज सेटअप में जाओ, ठीक है, हेडर फुटर में जाओ एंड फुटर के अंदर आप क्या कर सकते हो, पेज 1 ये डाल सकते हो, ओके कर देंगे, पेज 1 आ गया। इसको पेज 1 हेडर फुटर में जाके page 1 and page 1, perfect perfect, custom header, custom footer, custom footer center section में मत करो, इसको राइट सेक्शन में डाल दो, कंट्रोल XC से, ठीक है, समझ में आ गया। अब देखिए एक काम और हो सकता है यहाँ पर, अभी क्या हो सकता है वो एक काम, ये वाला जो है ना इसको थोड़ा सा दूर कर दो, समझना आप क्या हो रहा है। बिल्कुल परफेक्ट बन रही है रिपोर्ट, कोई प्रॉब्लम आ रही है किसी को भी अभी तक समझने में करने में? नहीं आ रही है, बिल्कुल सही है, एकदम सही बन रही है रिपोर्ट। ये first page of your report is ready in all sense, ठीक। इसको कंट्रोल एस से सेव करेंगे, नीचे आएंगे। अब हमारा सेकंड पेज हम स्टार्ट करते हैं, start our second page now. Second page के अंदर मैं क्या करता हूँ, मैं इसको एज it is यहाँ से कॉपी करके पेस्ट करता हूँ, नीचे लेके आता हूँ एंड ये सब कुछ डिलीट कर दूंगा, सिर्फ हेडिंग रहने दूंगा उसकी। I delete everything and I just kept the heading over here. सब कुछ डिलीट कर दूंगा, हेडिंग रहने दूंगा एंड मैं इसको बड़ा करूंगा, 18 तक लेके जाऊंगा and DuPont analysis return on equity and return on asset, यहाँ सिलेक्ट करेंगे इसको, समझ रहे हो, ये वाला लेंगे, ये वाला जो कॉलम है इसको 15 करेंगे, इसको एज it is करके ये वाला कॉलम यहाँ पेस्ट कर देंगे। प्रॉब्लम आ रही समझने में? समझने में कोई दिक्कत आ रही है क्या? यस। नीचे तक लेके जाएंगे और नीचे लिया और नीचे लिया, ठीक, अब देखना यहाँ थोड़ा दिमाग आपको लगाना पड़ेगा बाबू। इसको मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ नीचे तक और मैं इसको नीचे लेके जाता हूँ, दिखाता हूँ आपको कंट्रोल पी करके कैसा आ रहा है। परफेक्ट आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक, बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड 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 अभी अपने क्या करना है इसमें ध्यान रखना, ये वाला फिर से इसको कॉपी करके पेस्ट करो, सबसे लास्ट में नीचे लेके आओ इसको टांग के। कैनवास है यार, आपको जो करना है जैसा करना है वैसा कर सकते हो। फॉर्मेटिंग के साथ कोई छेड़छाड़ मत करना अगर ये शीट यूज कर रहे हो तो। ड्यूपॉन्ट समरी, ठीक है। अब ड्यूपॉन्ट समरी के अंदर क्या है, यहाँ दिमाग लगाना पड़ेगा, ये सब लोगों की यूनिक बनेगी, चिपका मत देना एज it is, चाप मत देना उसके अंदर, ठीक है। सब लोग मिला के एक जैसी मत लिख देना, ठीक है। Now please understand, यहाँ देखो ROE of Avenue Supermart, ठीक है। ये देखो return on equity, ध्यान देना, ये return on equity March 20 Covid level पे, कोविड के दौरान 15.61 थी, उसके बाद पूरे साल कम रही कोविड के दौरान, और फिर वापस प्री कोविड लेवल अचीव किया है। The ROE of Revenue Supermart has been decreased to 15.61 to 15.61%, 15.61% during COVID and remain and made a low of 9.45%, 9.45% in FY 2021, which now has Rose to pre-COVID levels and currently at 23 result है ना, मार्च 23 का रिजल्ट है, currently at 15.99% as of 31st March 2023. Now please understand, the ROE has been decreased significantly in past 7 years from 17.86% से डिक्रीज हुई है 17.86% to 15.99%। ठीक है, while the company was able to maintain margins, net margins। देखो ना, अपन ऊपर एनालाइज करा था ना इसमें, ये ROE गिरने का रीजन क्या है? मार्जिन्स तो बराबर मेंटेन्ड है, मार्जिन्स इंक्रीज हुए हैं, ठीक है, असेट टर्नओवर रेशियो भी मेंटेन्ड है, गिरा क्या है? इक्विटी मल्टीप्लायर गिरा है, ठीक है। Well able to increase the net margins from, कहां से कहां तक इंक्रीज हुआ है, इसको ऊपर ले जाता हूं अभी के लिए, बाद में नीचे टांग दूंगा, ठीक है। कहां से कहां तक इंक्रीज हुआ देखो, ठीक है। ये मार्जिन जो ना एबिटडा मार्जिन की बात कर रहा है 7 पॉइंट, अपन नेट मार्जिन की बात कर रहे हैं, दोनों में इसलिए फर्क आ रहा है। Increase from 4.02% in March in FY27, FY करो FY 2017 to 5.55% in FY23। समझ में आया आपको? समझ में आया क्या हो रहा है? ठीक है। Now please understand, the asset turnover Asset efficiency of the company is constantly maintained throughout the period. The reason for fall in ROE is reduction of financial leverage in the company from 1.66x in FY 2017 to, जो वहां पर एनालाइज कर रहे हो उसको अंग्रेजी में लिखना है, 1.13x in FY 2023। ठीक है, समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? ROA पे कमेंट दे देंगे, ये वाला कॉपी करेंगे, नीचे ROA as it is copy नहीं करना है। ROA of Avenue Supermart has been increased. अच्छा, डिक्रीज हुआ था क्या कोविड में? नहीं हुआ था, नहीं हुआ था। ठीक है, ROA of Revenue Supermart has been increased from 10.73% in FY 2017 to 14.17% in FY 2023। ठीक है, while the asset efficiency remains constant, the reason for increase in ROA is increased net margin of the company। ठीक है, ये अपने बेसिक समरी एक लिखनी है।
क्या हो रहा है उसको अंग्रेजी में लिखना है और कुछ भी नहीं करना है। ये हर कंपनी का यूनिक होगा, आप किसी एक का दूसरे में टाप नहीं सकते हो, ठीक है। ये हो गया, यहाँ डाल दिया मैंने, यहाँ डाल दिया मैंने। अब मैं एक बार देखता हूँ कंट्रोल पी करके, आप देख रहे हो अभी भी मेरे पास जगह बच रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो what will do is, समझ लो, ठीक है, समझिए, मैं इसको एक बार यहाँ से यहाँ तक सिलेक्ट करके 15 करता हूँ, 15 पिक्सल करता हूँ और फिर इसको ये सिलेक्ट करता हूँ, ठीक। कॉपी किया मैंने, yes, this is perfecto, this is just perfecto, ठीक है। Now what you will do, what you will do, will do nothing. What you will do, will do nothing. यहाँ पर you will write disclaimer, Huck, this report is made as part of educational assignment and is meant for educational purpose only, ठीक है। The author of the report is not liable for any losses due to actions taken basis this report. It is advisable to consult SEBI registered Research analyst before making any investments. ठीक है, कंट्रोल ए किया, इसको ये किया, इसको अपन ठक करेंगे एंड यहाँ पर ये वाला जो है ना, ये वाला अपन रेड कर देंगे, ऑटोमेटिक कर देंगे। अब देखना आपने क्या करना है। अब इसको है ना बहुत छोटा करना है, जितना छोटा कर सकते हो उतना छोटा करना है। और ये वाले पार्ट को यहाँ फंसाना है अपने, और छोटा करना कोई प्रॉब्लम नहीं करो। ये तो इसकी तासीर ही यही है भाई, ये छोटा ही रहता है, ठीक है। तासीर मतलब उसका फील ही वही है कि वो छोटा रहेगा, ठीक है। तो हल्का सा, यस ना, पेज ब्रेक व्यू, पहले तो कट सेव करना दो, कंट्रोल पी। अब देखना, फिट टू वन शीट नहीं करना, नो स्केलिंग करनी है। नो स्केलिंग आप करोगे तो आप देखोगे क्या हो रहा है। कस्टम स्केलिंग ऑप्शन में जाओ और ओके करो, ठीक है। अब देखिए वापस मैं पेज से जाता हूँ, अब तो बहुत ईजी है, कोई प्रॉब्लम नहीं हो गया ना, रिपोर्ट बन गई अपनी पूरी भाई। ये यहाँ पर टूटा है, इसको अटैच कर देता हूँ इसके साथ, और ये यहाँ तक आ रहा है, एंड ये वाला इधर तक, ये वाला ना, प्लीज अंडरस्टैंड। अब देख, कंट्रोल पी, परफेक्ट। अब आप कुछ मत करिए, कस्टम मार्जिन में जाइए, कस्टम स्केलिंग में जाइए, वो मैं कर दूंगा, आपको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
Yes, this and this. ये आपकी रिपोर्ट पूरी तैयार हो चुकी है, ठीक है। ये रिपोर्ट आपकी पूरी की पूरी अच्छे से तैयार हो चुकी है। अब कुछ भी नहीं करना है, इसको अपने को सेव कर देंगे अपन, इसको ओके कर देंगे, सेव कर देंगे एंड इसको ओके कर देंगे। यहाँ लिख देंगे अपन एवेन्यू सुपरमार्ट DuPont analysis. अच्छा, चेक करते हैं, पूरा का पूरा मेरा कवर्ड हो गया है। मैं फिर से निकाल के बता देता हूँ आपको, कुछ भी नहीं करना है भाई, बहुत सिंपल है, ठीक है, कुछ भी नहीं करना है आपको। आपको ये पूरा का पूरा कैसे प्रिंट करना है वो समझ लेना एक बार। ये इधर जाओगे आप, नीचे तक आओगे, आते जाओ आते जाओ आते जाओ आते जाओ आते जाओ आते जाओ आते जाओ। अच्छा, ये जो हो रहा है ना, इसको मैं खसका देता हूँ उधर। अब देखना ऊपर से यहाँ से सिलेक्ट करो, पकड़ के कॉपी करो, नीचे तक आ जाओ, कंट्रोल पी करो। अब कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, पूरा का पूरा मामला सेट हो चुका है आपका, ठीक है। अब आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं, आपका पूरा का पूरा मामला सेट हो चुका है। अगर लग रहा है कि ये थोड़ा सा दिक्कत दे रहा है तो क्या करेंगे बताऊँ, I just tell you, इसको थोड़ा सा नीचे कर लो, थोड़ा सा नीचे कर लो, और ये वाला जो है ना इसको थोड़ा सा नीचे कर लो। चलो, ये वन टाइम एफर्ट है आपका भी मेरा भी। अब बनाओ अलग अलग स्टॉक्स की, ठीक है, अलग अलग स्टॉक्स की रिपोर्ट्स ऐसी बनाओ, लिंक्डइन पे डालो, अपने पोटेंशियल एम्प्लॉयर्स के पास इसको रीच आउट कराओ, ठीक है। अब अपनी स्किल्स को डिस्प्ले करो, नेटवर्किंग बढ़ाओ, that is most important, ठीक है। अगर वीडियो बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे लिंक में कमेंट में मैसेज करना, ठीक है। हम लोग हमारा इक्विटी रिसर्च का नेक्स्ट बैच लेके आ रहे हैं बहुत जल्दी, ठीक है। वहाँ पर इससे भी बहुत अच्छी क्वालिटी की रिपोर्ट्स और पूरी रिसर्च रिपोर्ट्स बनेंगी विथ टॉप नॉच फॉर्मेट। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो नीचे लिंक दी हुई है अगले बैच के लिए, अभी आप एक टोकन अमाउंट देके रजिस्टर कर सकते हो, ठीक है।
आपको अगर लिंक्डइन पे अपना गेम इंप्रूव करना है तो उसका भी लिंक मैंने नीचे दिया हुआ है, अगर नहीं करना है तो ये ज्ञान तो चल ही रहा है, चलता रहेगा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। This is Parth Verma signing off, bye bye.